आज मैं बनाने जा रहे हूँ आलू बैंगन और हरे मतर की सबजी इसके लिए टमाटर और धन्यापता लिया है अद्रक लसन और हरी मेज की पेश्ट ली है ये कड़ी पत्ते हैं वो लिए तेल और मसाले और नमक अभी हम एक कड़ाई गरम करेंगे इसमें तेल डालेंगे दो चमच राई जीरा डालेंगे वगार में ये हिंग डालेंगे थोड़ी सी और मिक्स करेंगे अभी अद्रक लसन और हरी मेज की पेश्ट डालेंगे कड़ी पत्ते डालेंगे और इसको भी मिक्स कर लेंगे हल्दी बाउडर डालेंगे और मिक्स कर लेंगे वगार में हल्दी बाउडर डालने से कलर अच्छा आता है और अब भी हम ये जो भाजी मैंने काटके रखा है मैं वो डालूंगी मैंने बड़े-बड़े टुकडे क लिए हैं आलू और बैंगन के और यह फ्रोजन मटर है वह मैंने लिए है अभी स्वाधनुसा नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको ढखकर दस मेरिट तक मेडियम फ्लेम पे रख दिया है और अभी चेक करेंगे हम आलू हो गए हैं तो टमाटर डालेंगे और इसमें लाल मेच पाउडर डालेंगे अब जितना तिक्षा काते हैं वही सबसे अब मेच डालें तनिया पाउडर और यह गरम मस्ताला पाउडर यह पानी है यह पांट मिट के लिए मैंने मसाला डाल के डग दिया था और अभी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे तैयार है हमारी बैंगन और आलू और हरे मटर की सब्ची मारी नहीं थाल कि प्राइब भ्ली देंगट की लिए अब मेचे से आए दो छाया आल फिए शेके से पाल एम गठैवारी आल नहीं पालें तोंदरी आल यह पालेंगने हमारे में ऊच्छेंगे